आज हम धाबा स्टाइल कीमा बनाएंगे वो भी तवे पर बहुत ही सिंपल बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही डिलिशियस कीमा बनता है तो आज मैं आपको इस सिंपल से इजी कीमा फ्राइं की रेसिपी देने जा रही हूँ इसके लिए सबसे पहले हम एक तवा लेंगे पहला हुआ खुला तवा आप ले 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 और इसके उपर पांच खाने के चमच तेल डालकर गरम करें आप घी भी ले सकती है अद्रक और लेसन हम डालेंगे तकरीबन दो खाने के चमच क्रश की हुई अद्रक और लेसन फ्रेशली आप इसे कूट लें कूट कर यूस करें या फिर आप इसे कदुकश कर लें अब हम इसमें चॉप की हुई प्यास शामिल करेंगे दो मीडियम साइज की प्यास हम लेंगे और इसे अच्छी तरह से चौप करेंगे बारीक अब हम प्यास को इतना फ्राय करेंगे कि इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाए और प्यास जो है वो नरब होने शुरू हो जाए तो प्यास का color change होना शुरू हो गया है और प्यास अच्छी तरह से नरम हो गए है अब हम इसमें कीमा शामिल करेंगे कीमा आप मटन का भी ले सकती है वीफ का भी ले सकती है और चिकन का भी ले सकती है 500 ग्राम यानिके आधा किलो तक्रीबन मैं यहाँ पे कीमा ले रही हूँ मैं वीफाला कीमा ले रही हूँ अब हम कीमे को भूनेंगे 3-4 मिनट भूनेंगे मीडियम हीट पर और अब हम इसे कवर करके 3-4 मिनट कुक करेंगे लो हीट पर, लो फ्लेम पर तो तक्रीबन 4-5 मिनट इसी तरह हम इसे ढखन, ढखकर कुक करेंगे और इसके बाद हम इसे भूनेंगे 1-2 मिनट भून लेने के बाद हम इसमें दही अट करेंगे या आप देख सकती हैं, कीमे का पानी खुश्को गया है खीमा भून गया है, अब हम इसके उपर दही शामिल करेंगे 2 खाने के चमच हम इसमें थिक योगर्ट यानिके जो दही होता है मीठा वाला वो हम इसमें अट करेंगे नमक आप हजबे जाएका अट कर लें कुटी हुए लाल मिर्च या फिर लाल मिर्च पाउडर हम इसमें शामिल करेंगे 2 टी स्पून या फिर टेस्ट के इसाब से अगर आपको ज्यादा पसंद हो तो आप ज्यादा भी एट कर सकती है टर्मेरिक पाउडर यहनिके हल्दी पाउडर हम इसमें शामिल करेंगे आधा टी स्पून कुटा हुआ धनिया हम इसमें शामिल करेंगे टू टी स्पून यह साबुद धनिया है जिसे मैंने क्रश के लिए इने के कोटलिया है यह हम इसमें add करेंगे 2 टीसपून यह निए दो चाय के चमउच भर के और अब हम किमे को fry करेंगे 2-3 मिनट इसी तरह हम fry करेंगे और अब हम इसमें अचारगोंश मसाला शामिल करेंगे अगर आप चाहें तो आप इसमें कढाई गोंश मसाला भी add कर सकती है में यहां पेस में अचार गोश्ट मसाला शामिल करी हूँ, इससे के टेस्ट बहुत ही अच्छा, भिल्कोल ढबे वाला आता है, दो ख़ने के चमचो हम इसमें अचार गोश्ट मसाला शामिल करेंगे, रिच्छी तरह से फोराई करेंगे 2-3 मिनट, को मारेников चुमें हम इस तरह बारी की सलाइस में कटी हुई ही टमार टुमाड़ कट हुई टमाटन अबहर डालेंगे दो अदड मीडियम साइस के हम टमाटन लेंगे और इसे इसंतरा करके गोल-गोल कट करेंगे बिल्कुल thri Sabal जो पर चैलें और Kr मुझा रखकर लो फ्लेम पर दस मिनट के लिए पकाईंगे तो दस मिनट हो चुके हैं तो तमाठर अची तरह से नर्म हो गए है अब हम कीमे को भूनेंगे अची तरह से और जो टमाठर है तो उन्हें भी मैश करते जाएंगे इसी तरह अची तरह से हम चार से पांच मिनट कीमे को भूनेंगे तो ये कीमे का जो ओल था वो अलग होना शुरू हो गया है और कीमा हमारा अच्छी तरह से भून गया है तो तवा कीमा हमारा त्यार है हमें से गार्डिश करेंगे अद्रक, कटीवी अद्रक और साथ में हरा धनिया थोड़ा साम गरा मसाला इसके उबर डालेंगे तकरीबन दो चुटकी यानि के वान बाइ फोट टी स्पून या फिर आधा टी स्पून गरा मसाला हम इसके उबर डालेंगे तो ये तवा कीमा हमारा त्यार है सिंपल और इजी रेसिपी है जटपट बनने वाली रेसिपी है आप इसे बनाएए जरूर ट्राइ कीजिए पराठों के साथ सर्फ करें या फिर नार के साथ दोनों के साथ बहुत ही मज़े का लगता है तो उमीद है आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी अब इसे बनाएए ट्राइ